दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले RGC वर्सेस पीरेट्स के बीच होने वाले आज के पहले ईसी सीजन जिब्राल्टर मैच के बारे में एक एक प्लेयर का पूरा पूरा एनालिसिस, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितने ओवर बॉलिंग करके देने वाला है, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन रिस्की प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जो कि आपको इस मैच में जीएल विन कराने में मदद कर पाएंगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो। दो से तीन रिस्की प्लेयर के अलावा इस मैच के लिए आपके लिए कौन कौन से प्लेयर्स गेम चेंजर प्लेयर रह सकते हैं, कौन सी टीम में मैच जीत सकती है, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस एक चीज़ का ध्यान देना, ये जो मैं आपको वीडियो के अंदर एक टीम बना के दूंगा, ये एक हमारी इनिशियल टीम होगी जो कि लाइनअप आने से पहले एक टीम है। आफ्टर टॉस हमारी जो भी फाइनल टीम होगा वो मैं स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। आपको हमारे Telegram Channel को ज्वाइन होना जरूरी भी, आसान भी, एकदम फ्री भी रहने वाला है, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मैच के पिच रिपोर्ट के बारे में। जो मैच होने वाला है ना, ये आपको देखने को मिलने वाला है जिब्राल्टर के स्टेडियम के ऊपर। यहाँ पे जो आखिरी के पांच मैचेस हुए हैं वहां पे करीब करीब अपने 69 रन के करीब का एवरेज स्कोर देखने को मिला हुआ है। वहीं का बात करें यहाँ पे लो स्कोरिंग गेम और स्पिनर्स यहाँ पे काफी अच्छा परफॉर्मेंस करके दे रहे हैं। वहीं बात करें कौन सी टीम में जीत सकते हैं, तो मुझे लगता है कि पिरेट्स की टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है। पिरेट्स के प्लेयर्स को हम ज़्यादा फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करने वाले हैं। पिरेट्स की टीम ने इस सीजन में जो आखिरी के अपने पांच मैचेस के लिए तीन मैच जीत करके लिए दो मैचेस हार करके रही है। वहीं जो सामने RGC यानी कि रग्बी सीसी की टीम ने इस सीजन में जो आखिरी के पांच मैचेस के लिए ना सिर्फ एक मैच अपना जीत करके रही है, बाकी वो जो चार हार करके रही है। मैं आपको ये कहूँ, आपको ज़्यादा फोकस जो है PIR यानी कि पीर के प्ले स्कोर करके चलने की कोशिश करना चाहिए। वहीं का बात करें एक एक प्ले के एनालिसिस पे, तो सबसे पहले एल बर्न जो कि इस समय नाम भले इसका विकेट कीपरों में है, लेकिन काम ये आपको ऑलराउंडर्स वाला करके देने वाला है, जो कि बल्लेबाजी में भी फोर नंबर पे आएगा, प्लस आपको बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा करके देने वाला है। आखिरी मैच में फ्लॉप हुआ, लेकिन उससे पहले वाले मैच में इस तरह बॉलिंग से दो विकेट इसको मिले हुए हैं, उससे पहले वाले में भी एक मिला हुआ है, तो काफी अच्छा प्लेयर है, बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज करके देने वाला है। उसके बाद यहाँ से आई लैटिन की बात करूँ, बल्लेबाजी में भी हर बार ऐसा ओपनर खेलेगा, हर बॉल पे छक्के और चौके मारने वाला प्लेयर है। अगर आप देखो कि आखिरी मैच बॉलिंग एक ओवर भी नहीं कर रखा है, उससे पहले वाले मैच दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रखा है, यहाँ पे भी इसने दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रखा है, यानी कि पहले जो है ना बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज कर रहा था, लेकिन आखिरी के दो मैचेस में इसको कोई ज़्यादा बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला है। लेकिन प्लेयर अच्छा है, बल्लेबाजी बॉलिंग दोनों चीज़ करेगा, कैवीसी के लिए आपके लिए नंबर वन चॉइस रहेगा। उसका तो यहाँ से के नेस्टर जो कि बल्लेबाजी ऐसा ओपनर आएगा, प्लस आपको ये भी दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाला है। एक मैच ऐसा इसका भी गया हुआ है रिसेंटली जहां पे इसको एक ओवर भी बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला है। उसके बाद यहाँ से रईस को लेकर के चलूंगा, जो कि ये भी आपको बल्लेबाजी में तीसरे पे आ जाएगा, प्लस ये भी आपको दो ओवर बॉलिंग से पूरा करके देने वाला है।
आखिरी मैच है, एक ही ओवर बॉलिंग किया, यहाँ पे भी इसने एक ही ओवर बॉलिंग किया हुआ है, लेकिन इससे पहले यहाँ पे दो ओवर बॉलिंग हर मैच किया हुआ है, जरूरी प्लेयर रहेगा। दी बार्ली जो कि इस समय रग्बी की टीम का सबसे मेन प्लेयर है, लेकिन आखिरी के मैचेस में इसको प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं गया है। अगर ये खेलेगा बिना कुछ भी सोचे आपको अपनी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग सभी टीमों में लेकर के चलना है, क्योंकि अगर ये खेलेगा तो दो ओवर बॉलिंग भी पूरा करके देने वाला है और बल्लेबाजी में भी आपको पांचवें नंबर करीब नजर आ जाएगा, यानी कि बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज करके देने वाला जरूरी प्लेयर रहेगा। उसके अलावा यहाँ से देखो कोई भी ऐसा प्लेयर है नहीं जिसको आप लेकर के चल पाओ। यहाँ से ऐसे नीला कुर्ती ने आखिरी मैच से दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रखा है, लेकिन फिर भी कोई ज़्यादा मौका मिलने के बावजूद भी परफॉर्मेंस करके दे नहीं पाया। यहाँ पे भी फ्लॉप, यहाँ पर भी फ्लॉप तो लेकर के नहीं चलूंगा। बाकी यहाँ से नर्स ने भी आखिरी मैच से एक ओवर बॉलिंग कर रखा है, इसको भी लेकर के नहीं चलना है क्योंकि इसका भी बल्लेबाजी क्रम काफ़ी नीचे है, बॉलिंग करने का मौका मिलेगा नहीं। अगर आप रिसेंटली मैचेस में देखोगे ना तो दोनों ही टीमों के पास काफ़ी बॉलिंग ऑप्शन है। सबसे पहले मैं बात करूँ पायरेट्स की टीम के बारे में, देखो एल बर्न जो कि हर मैच से दो ओवर बॉलिंग फेंक ही फेंक रहा है। जे वेस्ट जो कि यहाँ पे जो इसने यहाँ पे जो दो मैचेस खेला था ना, दोनों ही मैचेस में इसने दो दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रखा है और दोनों मैचेस में हमें विनिंग भी कराया हुआ था, लेकिन आखिरी के दोनों मैचेस में इसने एक एक ओवर भी बॉलिंग नहीं किया है। ऐसा नहीं है कि बॉलिंग नहीं कर सकता, लेकिन आखिरी के दो मैचेस में बॉलिंग नहीं कर रहा है। आर ग्रीम जो कि आपको हर मैच से एक एक ओवर के करीब बॉलिंग करके दे रहा है, तो प्लेयर ये भी अच्छा है, एक दो तीन यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन हो गए PIR की टीम के पास। उसके बाद यहाँ से एन जोशी, इसको भी आखिरी के मैचेस में प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं गया है। अगर ये भी खेलेगा तो एक एक दो दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाला है। यहाँ भी इसको दो विकेट मिले हुए हैं, यहाँ पे इसको एक विकेट मिला हुआ है, तो यहाँ पे भी इसको एक विकेट मिला हुआ है, तो काफ़ी अच्छा बॉलर है, लेकिन आखिरी के मैचेस में इसको भी खिलाया नहीं गया है। बाकी यहाँ से देखो यहाँ से इसके अलावा कोई नहीं है। और रुनिक ऑप्शन है आपके यहाँ से देखो एस नीला कुर्ती, इसने भी आखिरी मैच से दो ओवर बॉलिंग पूरा किया हुआ है। के नेस्टर भी हर मैच से दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा है। ए रईस भी दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा है। यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन है आपके लिए एम लमीम जो कि एक स्पिनर बॉलर है, बल्लेबाजी में दसवें नंबर करीब आएगा, लेकिन हर मैच से एक ओवर बॉलिंग करके दे रहा है। उसके बाद यहाँ से एक और प्लेयर देखने मिलेगा जिसका नाम है आर कनिंघम, जो कि हर मैच से एक से दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दे रहा है। भले ही आखिरी के तीन चार मैचेस में लाइन से फ्लॉप गया हो, लेकिन उससे पहले के मैचेस का परफॉर्मेंस लेवल देखो, यहाँ पे इसको एक विकेट मिला हुआ है, यहाँ पे दो मिले हुए हैं, यहाँ पर भी इसको दो मिले हुए हैं, यहाँ पे भी एक विकेट मिला हुआ है। तो प्लेयर इस समय फॉर्म में भी है, लेकर के आप जरूर चलना। एम गैरेथ भी आपको एक ओवर से दो ओवर के बीच ज्यादातर मैचेस में बॉलिंग करके दे ही रहा है, आखिरी मैच से सिर्फ एक ओवर बॉलिंग किया हुआ है। उसके अलावा यहाँ से और भी प्लेयर्स हैं, तो इतने सारे बॉलिंग ऑप्शन सिर्फ एक ही प्लेयर एक ही टीम के पास है, यानी कि दोनों ही टीमों के पास seven seven eight eight bowling option है। तो बॉलर्स काफ़ी ज़्यादा हैं, ये चीज़ को ध्यान दे करके चलना है। मैं यहाँ से लेकर के चलूँगा आर कनिंघम को, और उसके अलावा मैं इस तरीके से भी प्लेयर्स को लेकर के चलाऊँ। बात करेंगे अपने सामने वाली टीम के बारे में। उससे पहले देखो ये जो मैं आपको वीडियो में एक टीम बना के दिखा रहा हूँ, ये एक हमारी इनिशियल टीम है जो कि टॉस होने से पहले की टीम है।
टॉस होगा, लाइनअप आएगा, उसका प्लेइंग इलेवन आएगा, उसमें बहुत सारे चेंजेस होंगे। तो उसके बाद जो भी हमारी फाइनल टीम होगी, जिस भी टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाऊंगा ना, वो मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। आप भी उस टीम से खेल सकते हो। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा। करना आपको कुछ भी नहीं, आप जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसके टाइटल को आप क्लिक करोगे या फिर आप टच करोगे, आप सीधे सीधे हमारे डिस्क्रिप्शन में पहुंचोगे, जहां पे आपको सबसे ऊपर हमारे Telegram Channel का लिंक देखने को मिल जाएगा। इस ब्लू लिंक के ऊपर आप क्लिक करके अभी के अभी हमारे Telegram Channel को आप फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। ना मिले तो कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाना, सबसे पहला जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी उसमें भी आपको हमारे Telegram Channel का लिंक देखने को मिल जाएगा। आगे आने वाले मैचेस वाला मैं जिसकी वीडियोस नहीं भी बना पाऊंगा उसकी भी टीम यहाँ पे आपको मिल जाएगी, जैसे कि बीबीएल, बीपीएल जो भी मैच मैं कवर कर रहा हूँ उसकी टीम यहाँ पे आपको मिल जाएगी। वही बात करें अपने बचे हुए प्लेयर्स की, देखो यहाँ से सबसे पहले यहाँ से बात कर लेते हैं अपने सामने रग्बी की टीम के पास बॉलिंग ऑप्शन है। जे मैथ्यूज आखिरी के मैचेस में खेला नहीं, अगर खेलेगा दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाला है। एम रोशन जो कि आपको हर मैच में एक से दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देगा, ज्यादातर मैचेस में दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दे रहा है। एस बोधा की बात करो, आखिरी मैच में भले इसने एक ओवर भी बॉलिंग नहीं कर रखा है, मेनली जो है बॉलर है बड़े लेवल का बॉलर है, अगर इसको दो ओवर बॉलिंग पूरा मिल जाए और अपने बड़े लेवल जैसी बॉलिंग करके दे तो आपके लिए क्या इसी के लिए भी नंबर वन प्लेयर रहेगा। लेकिन आखिरी मैच इसने एक ओवर भी बॉलिंग नहीं कर रखा है, यहाँ पे इसने दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रखा था लेकिन फिर भी फ्लॉप गया था। यहाँ पर भी इसने दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रखा है लेकिन यहाँ पर भी फ्लॉप गया। प्लेयर अच्छा है, आप इसको लेकर के जरूर चल सकते हो। एस कैरी आखिरी के मैचेस में खिलाया नहीं गया, अगर ये खेलेगा एक ओवर बॉलिंग करके देने वाला है। टी रमेश जो कि आपको हर मैच से एक से दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दे ही दे रहा है, आखिरी मैच में भले ही फ्लॉप हुआ लेकिन उससे पहले देखो यहाँ पे भी एक इसको विकेट मिले हुआ है, यहाँ पे भी इसको दो विकेट मिले हुए हैं, यहाँ पे फ्लॉप गया, यहाँ पे भी इसको दो विकेट मिले हुए हैं, यहाँ पर भी इसको एक विकेट मिला हुआ है, तो काफी अच्छी बॉलिंग करके दे रहा है, लेकर के आपको जरूर चलना है। जैद सिम्पसन ये भी आपको हर मैच से दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दे रहा है, आखिरी मैच से काफी अच्छा करके भी आखिरी के तीन में से दो मैचेस में लेकर के आपको जरूर चलना है। सी गोमिला ने भी आखिरी मैच से दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रखा है, ये चीज को फोकस करके चलना है। उसके अलावा यहाँ से देखो अब यहाँ से एक बॉलिंग ऑप्शन हो गया सी गोमिला, दो बॉलिंग ऑप्शन हो गया, तीन बॉलिंग ऑप्शन हो गया, जो कि दो दो ओवर बॉलिंग पूरा करेंगे। इसके अलावा चार बॉलिंग ऑप्शन हो गया एम रोशन। एस बोधा भी है जो कि कभी भी आपको बॉलिंग करके दे सकता है, यानी कि पांच तो पहले ही बॉलर है। उसके बाद यहाँ से आपको आई लैतिन देखने को मिलेगा जो कि हर मैच से दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा था लेकिन आखिरी मैच नहीं किया हुआ है। दी बार्ली को खिलाया नहीं क्या, अगर ये खेलेगा दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाला है। बाकी यहाँ से कोई भी इतना अच्छा प्लेयर है नहीं। ए नर्स को भी आखिरी मैच से एक ओवर बॉलिंग दिया गया है। बल्लेबाजी ऑप्शन है आपके लिए यहाँ से देखो दी क्वैच को आखिरी मैच से खिलाया नहीं गया, अगर खिलाया भी जाएगा ना तो बल्लेबाजी में भी काफी नीचे आएगा, बॉलिंग भी ज्यादा करेगा नहीं। इसके अलावा यहाँ से एन अदवानी आखिरी मैच इसने एक ओवर भी बॉलिंग नहीं किया, एक ओवर भी बॉलिंग नहीं किया।
लेकिन उससे पहले वाले मैच इसने दो ओवर बॉलिंग किया जहाँ पे इसको दो विकेट भी मिल गए, यानी कि काफ़ी अच्छा बॉलर है। अगर इसको बॉलिंग करने का मौका मिले, प्लेयर काफ़ी अच्छा, लेकिन मौका बहुत कम दिया जा रहा है। उसके अलावा यहाँ से और कोई भी इतना अच्छा प्लेयर है नहीं। मैं मजबूरी में बल्लेबाजी ऑप्शन है, अगर आप किसी ऐसे ऐप के ऊपर खेल रहे हो ना जहाँ पे आप अपनी टीम में एक या फिर दो बल्लेबाजों को भी लेकर के चल सकते हो, तो सिर्फ एक ही प्लेयर को लेकर के चलना बल्लेबाजी ऑप्शन है, जिसका नाम है यहाँ से एन अडवाणी। इसके बाद आप लेकर के क्या चलना, आप यहाँ से ऑलराउंडर्स को ले लेना, जैसे कि दी बार्नली अगर खेल रहा होगा, या फिर आप यहाँ से जे वेस्ट हो गया, उसके बाद यहाँ से एक और यहाँ से है आर ग्रीम हो गया, ये सब प्लेयर्स को लेकर के चल लेना, जो कि आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ परफॉर्मेंस करके जरूर दे सकते हैं। अभी मैं यहाँ से जे वेस्ट को लेकर के चलने वाला हूँ, कभी भी बॉलिंग करके दे सकते हैं। यहाँ से एन जोशी को लूंगा, ए गिलानी को लूंगा, जो कि बल्लेबाज में कई बार तीसरे पे आ रहा है, कई बार चौथे पे आ रहा है प्लेयर, ये भी काफ़ी अच्छा। आखिरी मैच इसने भी दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रखा है, जहाँ भी इसको एक विकेट भी मिला हुआ है, तो प्लेयर ये भी काफ़ी शानदार है। बाकी यहाँ से कोई भी इतना अच्छा प्लेयर है नहीं। वहीं अगर मैं बात करूँ अपने क्या वीसी के बारे में, मैं किसको बनाऊंगा, उससे पहले देखो मैं अपने पूरे पैसे जो है ना इलेवन चैलेंजर्स पे लगाने वाला हूँ। यहाँ पर आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है, सबसे ज़्यादा आपको लो अदर फीस जो इलेवन चैलेंजर्स पे देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेरे कहने पर को अपने हज़ार रुपये लगाओ, बिना हारी आपके सौ रुपये बचा लोगे। दस हज़ार रुपये लगाओगे बिना हारी आपके एक हज़ार रुपये बचा लोगे, सिर्फ और सिर्फ एंट्री फीस के ऊपर, उसके भी ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट बीच में बोनस के भी पैसों का यूज़ करने को मिलेगा। इलेवन चैलेंजर्स ऐप का लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाओ अभी कभी वहाँ से डाउनलोड करके मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। मैं भी इस मैच के अंदर अपने पूरे पैसे जो है ना इलेवन चैलेंजर्स पे लगाने वाला हूँ। आप भी ज़्यादा से ज़्यादा यहीं पे खेला, आपको जीतने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। मैं भी मैं कैप लेकर के चलने वाला हूँ, जिसका नाम है यहाँ से आई लेतिन और वीसी लेकर के चलने वाला हूँ के नेस्टर को। बाकी इसके अलावा आपके लिए एक और अच्छा प्लेयर रहेगा, जिसका नाम है यहाँ से एल बर्न। बाकी यहाँ से कोई भी इतना अच्छा प्लेयर है नहीं। ये एक हमारी इनिशियल टीम है जो कि लाइनअप आने से पहले की टीम है। टॉस होने के बाद जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, तो ज्वाइन करना मत भूलना, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपके लिए फ्री का लाल बटन, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना।